Hello fifth class, how are you? I hope you all are well. So today we have come up with a new lesson from your E EVS. The lesson number is 3 and the lesson name is physical disability, and this is from page number 87 to 90. Okay students, तो बेटा आपके लिए एक नया लेसन है जिसका नाम है फिजिकल डिसेबिलिटी, ठीक है, और ये पेज नंबर 87 से 90 तक है। और फिज़िकल डिसेबिलिटी का मतलब एक बार मैं यहाँ पे बता देता हूँ, आगे वीडियो में आप देखेंगे। फिज़िकल का मतलब होता है शारीरिक रूप से, और डिसेबल्ड का मतलब होता है कोई अंग ना होना है, किसी का अंग का अच्छे से काम ना करना, ठीक है, कोई अंग बिल्कुल ही ना होना। तो डिसेबिलिटी का मतलब होता है विकलांग, ठीक है, कोई अंग ना होना या किसी अंग का अच्छे से काम ना करना। तो बेटा ऐसी पर्सन्स के बारे में यहाँ पे हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये आपकी डेली लाइफ से भी रिलेटेड है, तो आइए इसको शुरू करते हैं। Let's start.
Okay student, so this is our lesson number three, physical disability, ठीक है। ये हमारा लेसन नंबर थ्री है जिसका नाम है फिजिकल डिसेबिलिटी। फिजिकल क्या होता है बेटा? फिजिकल होता है शारीरिक। क्या होता है? शारीरिक। और डिसेबिलिटी का मतलब होता है विकलांगता, ठीक है, यानी शरीर में कोई विकलांगता है, शरीर का कोई अंग अच्छे से काम नहीं कर रहा है, ठीक है, या कोई अंग खराब है, या कोई कोई अंग है ही नहीं, तो ऐसे पर्सन्स को हम किस में रखेंगे? फिजिकल डिसेबल में रखेंगे, ठीक है। तो ये फिजिकल डिसेबिलिटी किस तरह की होती है, क्या होता है, वो हम इस लेसन में पढ़ेंगे, ठीक है बेटा। तो चलिए शुरू करते हैं। We all have been blessed with five sense organs and a healthy body. यानी क्या कि हमें भगवान ने पांच ज्ञानेंद्रियों से, पांच ज्ञानेंद्रियां कौन सी होती है, सेंस ऑर्गन कौन से होते हैं हमारे, क्या कौन कौन से होते हैं? आईज, ईयर्स, ठीक है, और नोज, टंग और स्किन, ठीक है। ये फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं हमारे, eyes, ears, nose, tongue and skin, ठीक है। तो भगवान ने हमें पांच सेंस ऑर्गन से नवाजा है, पांच ज्ञानेंद्रियों से, ठीक है, एंड अ हेल्दी बॉडी, और एक स्वस्थ शरीर से हमें नवाजा है भगवान ने, ठीक है। मतलब इस लाइन का मतलब क्या है कि भगवान ने हमें पांच ज्ञानेंद्रियां और एक स्वस्थ शरीर दिया है, ठीक है। We can carry out all our daily activities without any help, यानी हम क्या कर सकते हैं, हम अपनी सारी एक्टिविटीज़ जो गतिविधियाँ होती हैं प्रतिदिन की, वो हम अपने आप बिना किसी हेल्प के कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे पास क्या है, एक हेल्दी बॉडी है और फाइव सेंसर ऑर्गन्स है जो कि अच्छे से काम करते हैं। बट But there are some people who lead a difficult life, लेकिन कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो कि एक मुश्किल भरी ज़िंदगी जीते हैं, यानी एक मुश्किल भरे जीवन का संचालन करते हैं, ठीक है। लीड होता है संचालन करना, नेतृत्व करना, यानी हम तो इजीली अपना काम कर सकते हैं, ठीक है, चल सकते हैं, फिर सकते हैं अच्छे से, क्योंकि हमारे पास हेल्दी बॉडी है, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं बेटा जो अच्छे से अपनी जीवन को चला नहीं सकते, ठीक है। It is because of their, it is because of their physical disability. ये क्यों होता है, इसका कारण क्या है? इसका कारण है फिजिकल डिसेबिलिटी, शारीरिक विकलांगता, ठीक है। विकलांग क्या होता है कि किसी का कोई अंग जो है वो, अ, ठीक से काम ना करता हो, या कोई अंग जो विकसित ना हो पाया हो अच्छे से, या कोई अंग हो ही ना, ठीक है, तो वो होता है विकलांग, ठीक है बेटे। फिजिकल डिसेबिलिटी जो है इसका मुख्य कारण है किसका, जो लोग अच्छे से अपना जीवन नहीं जी पाते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। पीपल विद इम्पेयर्ड विजन, ठीक है, people with impaired vision, hearing, speech और limbs are called physical disability, ठीक है। तो क्या है इसका मतलब? मतलब यही है कि पीपल विद इम्पेयर्ड विजन, ठीक है, इम्पेयर्ड मतलब विकृत होना, ठीक है, जिन लोगों में देखने में विकृति हो, सुनने में, बोलने में और किसी अंग में, तो उसको हम फिजिकल डिसेबल्ड में काउंट करेंगे, ठीक है। यानी कोई देख नहीं सकता, कोई सुन नहीं सकता, कोई बोल नहीं सकता, या किसी का कोई अंग नहीं है, ठीक है, कोई अच्छे से चल नहीं सकता, आपने देखे होंगे ना बेटा कई बार, तो ऐसे लोग जो है वो फिजिकल डिसेबल्ड होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे बेटा एक बात बोलना चाहूँगा कि आप लोगों को, जैसे भी हम अगर ऐसे लोगों को देखते हैं तो हमें उनकी हेल्प करनी चाहिए, उनका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए कभी भी, ओके बेटा। तो ये पढ़ते हैं अभी विज-, विजुअल डिसेबिलिटी के बारे में। अब विजुअल डिसेबिलिटी क्या होती है? विजुअल होता है देखने की, ठीक है, देखने में जो डिसेबिलिटी होती है, ठीक है, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे। दीज पीपल्स आर ब्लाइंड, ऐसे लोग जो होते हैं वो ब्लाइंड, ब्लाइंड होता है अंधे होते हैं, जो देख नहीं सकते। एक बार आप अपनी आँख, आंखें बंद करें, करिए अपनी आंखें बंद, और अगर आपको ऐसे ही रहना पड़ जाए कुछ टाइम के लिए तो क्या हम अच्छे से अपने काम कर पाएंगे आंखें बंद करके? नहीं ना। तो सोचो जिन लोगों को दिखाई नहीं देता तो उनका जीवन कितना, कितना मुश्किल भरा होगा, उन्हें हमेशा दूसरों पे डिपेंड रहना पड़ता है। तो बेटा ऐसे लोग जो हैं वो विजुअल डिसेबिलिटी में आते हैं, ठीक है। They can't see, ये नहीं देख पाते, ठीक है, सी मतलब देखना, ये नहीं देख सकते हैं, ठीक है। They, they use smell, sound and touch to identify their surroundings. ये अपने आसपास के वातावरण को <clears throat> किस तरह से जो है महसूस करते हैं, किस तरह से उसके, उसको पहचानते हैं, आइडेंटिफाई होता है पहचानना, किस तरह से पहचानते हैं, तो सूंघ के या ध्वनि से, यानी साउंड जो होता है उससे, या फिर छू कर वो उसका अंदाज़ा लगा पाते हैं, ठीक है, अपने सराउंडिंग का, जो आसपास का जो वातावरण है उसका, ठीक है बेटा। आगे है हियरिंग डिसेबिलिटी। हियरिंग होता है सुनना। <clears throat> अब जिनको सुनने में प्रॉब्लम्स होती हैं उनके बारे में, these people are deaf. ऐसे जो लोग होते हैं जिन्हें, जिनको सुनने में प्रॉब्लम होती है उन्हें वो होते हैं डीफ, मतलब बहरे, ठीक है। बहरे जो व्यक्ति होते हैं उनको सुनाई नहीं देता बेटा अच्छे से, they can't hear, hear मतलब सुनना, वो सुन नहीं सकते, ठीक है। They use sign language to communicate. उनको अगर आपको समझाना है तो आप उनको बोल के तो समझा नहीं सकते क्योंकि उन्हें सुनेगा ही नहीं, तो उनको समझाने के लिए साइन लैंग्वेज होती है, ठीक है, ठीक है, इशारे की जो भाषा होती है, संके-, सांकेतिक भाषा जो होती है, उसके थ्रू वो समझ पाते हैं और कम्युनिकेट कर पाते हैं। कम्युनिकेट मतलब बातचीत कर पाते हैं साइन लैंग्वेज के थ्रू, यानी जो ये दिखा रखा है इस तरह से, इसके थ्रू, ठीक है, संकेतों से वो कम्युनिकेट करते हैं, बातचीत करते हैं। A child who is deaf from birth is also unable to speak. एक ऐसा बच्चा जो बचपन से ही यानी जन्म से ही डीफ मतलब बहरा हो, जो बच्चा जन्म से ही बहरा होता है, is also unable to speak, वह बोल भी नहीं पाता, ठीक है। क्यों? क्योंकि ही कैन not hear sound, क्योंकि आज तक उसने कोई साउंड सुनी ही नहीं है, ठीक है। जब छोटा सा बच्चा होता है वो, अ, उसको हम जब हम बोलते हैं तो वो सुनता है और उन्हीं बातों को वो सुन सुन के सुन सुन के बड़ा होता है और फिर वो उन्हीं बातों को बोलना शुरू कर देता है। तो जो बच्चा कोई चीज़ नहीं सुन पाएगा तो वो बोल भी नहीं पाएगा क्योंकि आज तक उसने कोई आवाज़ सुनी ही नहीं है, ठीक है। आगे है most often they are deaf and dumb, ठीक है। तो ऐसे जो, अ, बच्चे होते हैं वो बड़े होके मतलब किस तरह से हो जाते हैं, डीफ, डीफ मतलब बहरे, और एंड डम, डम मतलब गूँगे, जो बोल भी नहीं पाते, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे क्या था कि जो बच्चे जन्म से ही नहीं सुन पाते हैं वो क्या होता है, वो बोलने में भी जो है उनको प्रॉब्लम होती है क्योंकि उन्होंने आज तक कोई आवाज़ सुनी ही नहीं है, ठीक है। तो ऐसे तो जो नहीं बोल पाते उनको हम बोलते हैं डम्ब, गूँगे, ठीक है बेटा। सो ये था फिजिकल डिसेबिलिटी का page number 87। So let's move to our page number 88। Okay बेटा। Okay students, so this is our page number 88. So let's start. Here we have Braille system. Let's start. क्या है ये ब्रेल सिस्टम, इसके बारे में जानते हैं। Helen Keller was a blind and a deaf child from birth. यानी जो हेलन के-, के-, केलर है, यहाँ पे इसकी पिक्चर भी दिखा रखी है, देखिए ये रही। ये हेलन केलर जो है बचपन से ही क्या थी, अंधी और बहरी, डीफ, ठीक है। बचपन से ही वो कैसी थी, अंधी और बहरी।
Her teacher Anne Sullivan helped her to read and write. जो उसकी टीचर थी एन सुलिवन, वो क्या करती थी, उसको हेल्प करती थी, उसकी मदद करती थी रीड करने में, पढ़ने में और लिखने में, ठीक है। Helen Keller become Helen Keller become a very successful writer. देखिए जो हेलन केलर थी, ये लेडी आप देख रहे हैं, देखो ये तो ना तो देख सकती थी क्योंकि ब्लाइंड थी और ना ही सुन सकती थी, ठीक है, लेकिन फिर भी वो क्या बनी, एक फेमस राइटर बन गई। राइटर मतलब लेखक बन गई। Louis Braille was another blind person. जो लुइस ब्रेल है, यहाँ पे आप उनकी पिक्चर देख रहे हैं, लुइस ब्रेल एक और ऐसे अंधे व्यक्ति हैं, ठीक है, जो कि काफ़ी फेमस है, ठीक है। लुइस ब्रेल, इन्हीं के इन्हीं के नाम के ऊपर ये ब्रेल सिस्टम है, ये इन्हें इन्होंने ही इन्वेंट किया था, ठीक है। आगे देखते हैं, Louis Braille was another blind person who invented a system of reading and writing for blinds. यानी इन्होंने एक ऐसे सिस्टम की, इन्होंने एक ऐसी चीज़ की जो है आविष्कार किया था, सॉरी, जो अंधे व्यक्तियों को रीड करने में यानी पढ़ने में और लिखने में हेल्प कर सकता था, ठीक है। These this system is called Braille system, ठीक है। It is a system of raised dot, यानी ये एक ऐसा सिस्टम था जिसमें जो डॉट्स थी, जो डॉट्स यहाँ पे आप देख रहे हैं ये रही, ये ही ब्रेल सिस्टम है, ठीक है। तो जो ब्लाइंड पर्सन होते हैं वो इन पे हाथ रख रख के, ठीक है, इनको महसूस करते हैं, इनकी आकृति को, ठीक है, और उसके थ्रू वो पता लगा पाते हैं। तो ब्रेल, लुइस ब्रेल ने ब्रेल सिस्टम जो है इन्वेंट किया था, किन लोगों के लिए, ब्लाइंड पर्सन के लिए, जो अंधे व्यक्ति होते हैं। और वो क्या करते थे उसके थ्रू, वो रीड और राइट करते थे उसके थ्रू, ठीक है बेटा। और वो किस तरह से होती, उसका सिस्टम क्या था, it is a system of raised dot, यानी जो ये बिंदु आपको दिख रही हैं, डॉट्स दिख रही हैं, ये उभरी हुई थी, ठीक है, जिस जिससे वो अंधे व्यक्ति जो है वो पढ़ पाते थे और उसके थ्रू लिख पाते थे। आगे देखते हैं स्पेशल इंस्टीट्यूट्स। स्पेशल इंस्टीट्यूट का मतलब है विशिष्ट संस्थान, ठीक है। There are special institute for the physical challenged people, यानी ऐसे इंस्टीट्यूट हैं उन व्यक्तियों के लिए जो कि फिजिकली डिसेबल्ड हैं, यानी जो जिनको जो फिजिकली चैलेंज्ड पीपल होते हैं, जो विकलांग जो व्यक्ति होते हैं, ठीक है, शारीरिक विकलांग जो व्यक्ति होते हैं बेटा, उनके लिए अलग से इंस्टीट्यूशन होते हैं, ठीक है, अलग से इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशन होते हैं, ठीक है। तो जहाँ पे क्या हुआ, क्या होता है वहाँ पे होता है कि उनको ना उनकी लाइफ से रिलेटेड कुछ ऐसी चीज़ें सिखाई जाती हैं जिसके थ्रू अपनी लाइफ को थोड़ा सा अच्छे से जी पाते हैं, ठीक है। देखते हैं आगे, blind schools help blind children to lead a normal life. जो ब्लाइंड स्कूल हैं, ठीक है, वो ब्लाइंड चिल्ड्रन को, जो अंधे बच्चे होते हैं बेटा, उनको क्या करता है, ये ऐसे ब्लाइंड स्कूल होते हैं, अंधे बच्चों के लिए कुछ स्कूल्स होते हैं जो उनको उन नॉर्मल लाइफ जीने के लिए जो है वो ट्रेन करते हैं, उनको पढ़ाते हैं, ठीक है। The children with impaired hearing और limbs are also trained in special schools. तो कुछ ऐसे जो बच्चे होते हैं जो जिनको सुनने में प्रॉब्लम है या कोई अंग अविकसित है या कोई अंग है नहीं, तो ऐसे बच्चों के लिए क्या होता है, स्पेशल स्कूल्स होते हैं, ठीक है, to become capable for living independently, आज़ादी से जीने के लिए भी, मतलब आज़ादी से जीना सिखाते हैं। कुछ ऐसे स्कूल्स होते हैं जो उन्हें आज़ादी से जीना सिखाते हैं, उन्हें सेल्फ डिपेंडेंट बनाते हैं, ठीक है, उन्हें ट्रेन करते हैं, ठीक है, और उनको सिखाते हैं ताकि वो अपनी लाइफ को ईजिली जी पाए, दूसरों के ऊपर कम निर्भर रहें, ठीक है बेटा। तो ये था इन स्पेशल इंस्टीट्यूशन का मतलब, यानी जैसे हम लोग स्कूल में पढ़ने जाते हैं, हम इजीली पढ़ पाते हैं क्योंकि हम, हमारा जो शरीर है वो ठीक है, ठीक है, हमारे सेंस ऑर्गन्स ठीक हैं, हमारा शरीर के सारे अंग ठीक हैं, तो हम, हमें इतनी प्रॉब्लम्स नहीं होती जितने कि ऐसे लोगों को होते हैं जो फिजिकल डिसेबल्ड होते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। तो बेटा आगे है ये स्टीफन हॉकिंग के बारे में, ठीक है। ये एक फेमस साइंटिस्ट रहे हैं, Stephen Hawking is a famous scientist, एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक रहे हैं बेटा ये स्टीफन हॉकिंग, ठीक है। He has a paralysed body, ठीक है, इनकी जो ये जो शरीर है, इनका जो शरीर था वो पैरालाइज्ड था, ठीक है, यानी लकवे से ग्रस्त था, ठीक है, इनके शरीर जो था वो पैरालाइज था, यानी लकवे से ग्रस्त था। ही कम्युनिकेट्स थ्रू कंप्यूटर्स, ये बिल्कुल एक चेयर पे रहते थे, ठीक है, और ये कम्युनिकेट कैसे करते थे, देखो through a computer, through the computers, ठीक है, ये कंप्यूटर्स के थ्रू जो है कम्युनिकेट करते थे। Thus physically challenged people can also do better in life. जो फिजिकल चैलेंज पे जो पीपल होते हैं, जो जिन्हें जैसे जो फिजिकल डिसेबल्ड पीपल होते हैं, आदमी होते हैं, वो भी अपनी ज़िंदगी में काफ़ी कुछ अच्छा कर सकते हैं। इसका उदाहरण आप यहाँ पे देख रहे हैं स्टीफन हॉकिंग के बारे में। ये एक फेमस साइंटिस्ट रहे हैं, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर तक रहे हैं ये, ठीक है, और इन्होंने काफ़ी कुछ हासिल किया अपनी लाइफ में, फिजिकल फिजिकली चैलेंज्ड होने के बाद भी, फिजिकली डिसेबल होने के बाद भी, ठीक है। इसके अलावा आपने यहाँ पे देखा लुइस ब्रेल के बारे में, ठीक है, ये भी फिजिकली डिसेबल्ड थे, और ये हेलन केलर, ये भी फिजिकली डिसेबल्ड थे, लेकिन इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया, ठीक है। इन्होंने कभी इसको अपनी कमज़ोरी ना बन-, बनने दिया, इन्होंने अच्छा अपना, अपनी लाइफ को सेटल किया, मतलब अपने आप को फेमस किया, अ-, अच्छे काम किए, ठीक है। फेमस किस तरह से होते हैं, कोई अच्छा काम करता तभी तो फेमस होते हैं। तो इन्होंने देखो ये अच्छे एक राइटर भी रही, ठीक है। इन्होंने अंधे व्यक्तियों के लिए ब्रेल सिस्टम बनाया, और ये देखिए ये तो फेमस साइंटिस्ट ही रहे हैं। स्टीफन हॉकिंग अभी 14 मार्च 2018 को इनका देहांत हुआ है, 14 मार्च 2018 को, ठीक है बेटा। ये एक फेमस साइंटिस्ट रहे हैं। और आगे पढ़ते हैं, if we encourage them, या यानी अगर हम लो, वो लोग जो फिजिकली डिसेबल्ड हैं, अगर उनको हम एनकरेज करें, उन्हें साहस दें, उन्हें बढ़ावा दें, तो वो भी अपनी लाइफ में काफ़ी कुछ अच्छा कर सकते हैं। यानी उनका मजाक ना उड़ाकर अगर हम उन्हें स-, प्रेरित करें, अच्छा करने के लिए प्रेरित करें, उन्हें साहस दें, उनका हौसला बढ़ाएं, तो वे काफ़ी कुछ अच्छा कर सकते हैं। और जिसका जीता जागता उदाहरण आपके सामने ये स्टीफन हॉकिंग, हेलन केलर और लुइस ब्रेल हैं, ठीक है। इसके अलावा बेटा जो so students one more thing that, uh, हमारे जो प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने ये जो वर्ड है विकलांग, इसको बेटा दिव्यांग में चेंज करने के लिए हमें सजेस्ट किया है कि हम उनको विकलांग ना बोल के उनको दिव्यांग बोलें, ठीक है, क्लियर। यानी जो फिजिकल डिसेबल्ड यानी शारीरिक विकलांग जो शब्द आया विकलांग, उसको उन्होंने दिव्यांग यूज़ करने के लिए सजेस्ट किया है, ठीक है बेटा। तो बेटा ये था हमारा lesson number 3 physical disabled. अब हम इसकी एक्सरसाइज सॉल्व करते हैं। So let's move to our exercise. Okay students, so this is our exercise. So let's start. Our first question is answer the following questions. हमें आंसर करने हैं इन क्वेश्चंस के। फर्स्ट है what is physical disable, disability, यानी शारीरिक विकलांगता क्या है, उसके बारे में हमें बताना है। तो इसका आंसर बिल्कुल सिंपल सा है। People with impaired vision, hearing, speech और limbs are called physical disable, disability, ठीक है। यहाँ से आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। Next one is how blind people identify their surroundings. तो जो ब्लाइंड पर्सन है वो किस तरह से अपने सराउंडिंग्स को आइडेंटिफाई करते हैं, तो यहाँ पे आप देखिए Visual disability make, uh, makes people use smell, sound, touch to identify their surrounding, ठीक है, यानी वो किस तरह से, अ, आइडेंटिफाई करते हैं, with smell, sound and touch. Clear. Next one is who was, who was Helen Keller. अब हेलन केलर कौन थी उसके बारे में मैं बताना है, मैंने आपको बताया था अभी लेसन पढ़ते हुए, तो ये आपको खुद लिखना है। What is Braille, Braille क्या है ये बताना है, ठीक है, ब्रेल के बारे में हमने पढ़ा था, तो वहाँ से आपको देख के इसका आंसर राइट डाउन करना है यहाँ पे। एंड वो इज स्टीफन हॉकिंग, और स्टीफन हॉकिंग कौन है, ये देखो तीनों ही बड़े सिंपल से क्वेश्चन है, ये आपको खुद करने हैं। क्लियर। आगे देखते हैं। People use sign language to communicate, कौन से पीपल जो है वो कम्युनिकेट करने के लिए सांकेतिक भाषा का यूज़ करते हैं, तो कौन से करते हैं, डीफ पीपल, ठीक है, डीफ पीपल, तो फर्स्ट में आएगा डीफ। ओके, और यहाँ पे देखिए dash was Helen Keller's teacher, तो हेलन केलर्स की टीचर कौन थी, एन सुलिवन, तो वो यहाँ पे आपको लिखना है, ठीक है। तो आगे देखते हैं third one, Helen Keller become a successful, क्या बनी थी वो सक्सेसफुल, जो हेलन केलर थी राइटर बनी थी, तो आप यहाँ पे राइटर लिख देंगे। और फोर्थ वन है there are dash for physical disabled people, तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, ये आपको खुद छाट कर लिखना है, ठीक है, ये आपके लिए होमवर्क है। ओके, नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। राइट ट्रू और फॉल्स, यानी ट्रू फॉल्स बताना है यहाँ पे, एक मैं बता देता हूँ, बाकी खुद करेंगे। डीफ पीपल कैनट सी, जो डीफ पीपल होते हैं यानी जो बहरे लोग होते हैं वो देख नहीं सकते, ये गलत है क्योंकि वो सिर्फ सुन नहीं सकते, वो देख तो सकते हैं लेकिन सुन नहीं सकते, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, ठीक है, first one is false. Okay students, so let's move to next page of exercise. Okay students, so this is our last page of this lesson, so let's start. Match the following, आपको मैच करना है, ठीक है, मैच करना है आपको कॉलम ए से कॉलम बी को। अब ये कौन है, ये पिक्चर आप पहचानिए कौन है, ये ये कौन है, हेलन केलर, और ये क्या थी, ब्लाइंड एंड डीफ, तो आप इसे मैच कर देंगे। और ये है स्टीफन हॉकिंग, जिनकी बॉडी कैसी थी, पैरालाइज्ड, लकवे से ग्रस्त, ठीक है। अब ये है यहाँ पे नो मोर में देखिए, one of the hardest working deaf African American actor in Hollywood is C J Jones. He is an actor, a comedian, producer, Writer, director, musician and motivational speaker. यानी ये सी जे जॉन्स है, ठीक है, ये भी एक बहरे व्यक्ति हैं और ये एक्टर भी हैं हॉलीवुड में, ठीक है। और इसके अलावा ये क्या क्या है वो देखिए, मैं आपको गिनवाता हूँ। ये एक्टर भी हैं, ये कॉमेडियन भी हैं, ठीक है। कॉमेडियन जो मजाक करते हैं, जैसे आप देखते हो कि कपिल शर्मा शो में आप कपिल शर्मा को देखते हैं कॉमेडी करते हुए, तो उस तरह से ये प्रोड्यूसर हैं जो किसी सीरियल को, किसी फिल्म को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, वो भी हैं। लेखक भी हैं, डायरेक्ट भी करते हैं, ठीक है, किसी फिल्म को या किसी, किसी भी तरह के शो को, ठीक है। संगीतकार भी हैं और एक मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, ठीक है। देखिए ये एक फिजिकल डिसेबल्ड पर्सन है, लेकिन फिर भी देखो, देखो इन्होंने कितना कुछ किया है। तो ये बहुत हार्ड वर्किंग मैन है, बहुत मेहनती व्यक्ति हैं और इन्होंने अपने फिजिकल डिसेबिलिटी को कमज़ोरी नहीं बनने दिया। उसका जीता जागता सबूत ये है, जिसमें आप देख रहे हैं कि एक्टर भी हैं, कॉमेडियन भी है, प्रोड्यूसर भी हैं, राइटर भी हैं, डायरेक्टर भी हैं, म्यूजिशियन भी है और मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, ठीक है। तो आगे बेटा फन टाइम आप लोगों के लिए ये रहा। Complete the following crossword. People who can't speak, जो बोल नहीं सकते वो कौन से होते हैं वो बताइए। ये आपको लिखना है वन में, वन कहाँ है, ये रहा। तो एक मैं बता देता हूँ, जो बोल नहीं सकते वो कौन से होते हैं, dumb, D U M B, one minute बेटा, डी यू एम बी, ठीक है। अब आगे आपको खुद लिखना है पीपल वो कांट सी, जो देख नहीं सकते वो यहाँ पे लिखना है। पीपल वो कांट हियर, जो सुन नहीं सकते वो यहाँ लिखना है। ओके स्टूडेंट्स, सो ये हमारा लेसन नंबर थ्री कंप्लीट हो गया है और आपको आई होप आपको अच्छे से समझ में आ, समझ में भी आ गया होगा। और एक चीज़ हमें यहाँ से सीखने को मिल, क्या मिली है वो ये है कि हमें फिज़िकल डिसेबल्ड लोगों का एक पहली बात तो मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, उनको एनकरेज करना चाहिए, उनको बढ़ावा देना चाहिए, उनको साहस देना चाहिए ताकि वो अपनी लाइफ में जो है अच्छे से आगे बढ़ सकें और उन्हें अपने आप पर हीन भावना ना आए, ठीक है, और वो अपने लाइफ में आगे बढ़ सके और अपनी लाइफ को अच्छा बना सकें। Okay students, so thank you very much, have a nice time to all of you, thank you.